जो टॉपिक देखेंगे उसका नाम है roles of HR manager. HR manager का क्या क्या रोल्स है, तो एक एक करके हम लोग टॉपिक के माध्यम से इसको समझने का कोशिश करते हैं। पॉइंट नंबर वन जो है वो क्या है, रिक्रूटमेंट एंड स्टाफिंग। सबसे पहला इसमें है टैलेंट एक्वाइजेशन, सिलेक्शन प्रोसेस और ऑनबोर्डिंग। आप जो है सो प्रॉपर एचआर डिपार्टमेंट का काम है कि प्रॉपर टैलेंट को आइडेंटिफाई करें, कि टैलेंट को एक्वाइज करना, ठीक है ना, उसको आइडेंटिफाई करना, उसके बाद उसका सिलेक्शन का जो भी प्रोसेस है, ठीक है ना, चाहे वो इंटरव्यू है, स्क्रीनिंग है, जो भी प्रोसेस है सिलेक्शंस का, उस सिलेक्शंस को फॉलो के प्रोसेस को फॉलो करना। और जब न्यू जो है सो एम्प्लॉय जो है सो आ, आपको ऑर्गेनाइजेशन में रिपोर्ट करेगा तो वो ऑनबोर्डिंग भी किसके पास करेगा, तो एचआर डिपार्टमेंट के पास करेगा। तो टैलेंट एक्वाइजेशन, सिलेक्शन प्रोसेस और ऑनबोर्डिंग, मतलब आपको आइडेंटिफाई करना टैलेंट को, वहाँ से लेकर के आपको ज्वाइन कराने तक का जो प्रोसेस है, ये पूरा प्रोसेस किसका है, तो रिक्रूटमेंट एंड स्टाफिंग, ये रोल्स है किसका, तो एचआर का, एचआर डिपार्टमेंट का। उसके बाद है एम्प्लॉयज़ रिलेशन। किसी भी तरीके का अगर कॉन्फ्लिक्ट्स है, कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब दो एम्प्लॉयज़ अगर काम कर रहे हैं किसी भी तरीके का जो है सो अगर आ, किसी बात पे, किसी पॉइंट पे किसी भी तरीके का अगर जो है सो कॉन्फ्लिक्ट है, विवाद है, उसको रिजॉल्व करना भी जो काम है वो क्या है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का। उसके बाद उसको इंगेज करना, अगर कॉन्फ्लिक्ट हो गया तो आप उसको रिजॉल्व करें और उसको कहीं ना कहीं इंगेज करें, तो इंगेज करने का भी काम किसका है, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का। उसके बाद कम्युनिकेशंस कंपनी के अंदर जो है सो दो टीम के बीच में, दो जो है सो एम्प्लॉयज़ के बीच में ये कम्युनिकेशंस जो है वो कैसा होना चाहिए, तो अच्छा होना चाहिए, ये भी इंश्योर करना किसका काम है, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का। इसके बाद फिर हम लोग समझते हैं third point, performance management. Evaluating करना सिस्टम्स को हमेशा जो है सो कि कौन सा डिपार्टमेंट अच्छा काम कर रहा है, कौन सा डिपार्टमेंट जो है सो थोड़ा सा वीक है, या कौन सा कर्मचारी जो है सो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, तो इस चीज़ को भी इवेल्युएट करना किसका काम है, तो परफॉर्मेंस के मैनेजमेंट करना भी जो है सो काम ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। उसके बाद फीडबैक और कोचिंग, उसका प्रॉपर फीडबैक लेना और फिर उसको कोच करनी, कोचिंग मतलब उसका प्रॉपर जो है सो डेवलपमेंट के लिए क्या कोर्स करना चाहिए, वो कैसे इंप्रूव कर सकता है, तो ये सारा भी काम किसका है, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। इसके बाद फिर है ट्रेनिंग और डेवलपमेंट। ट्रेनिंग और प्रोग्राम्स को ऑर्गेनाइज कराना, चाहे जैसे देखिए कोई अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है तो उसमें फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम लोग करवाते हैं, या फिर कोई जो है सो मतलब कि फैकल्टी कैसे डेवलप करे, या किसी भी ऑर्गेनाइजेशंस में कोई नया स्किल्स आ रहा है, कोई नया टेक्नोलॉजी आ रहा है तो उसके लिए सेमिनार करवाना या फिर किसी अवेयरनेस का प्रोग्राम करवाना, तो ये ट्रेनिंग और प्रोग्राम हमेशा करवाना। उसके बाद जिससे क्या होगा कि कैरियर डेवलपमेंट होगा, आ, लोग जो है सो आपके कर्मचारी जो है, स्टाफ्स जो है वो अच्छा जो है सो स्किल सीखेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो क्या है, बेनिफिशियल होगा।
इसके बाद है कंपनसेशन और बेनिफिट्स। क्या क्या कंपनसेशन मिल सकता है कर्मचारी को, जो बेस्ट कंपनसेशन है वो प्रोवाइड करना, जो ऑर्गेनाइजेशन का जो पॉलिसी है उस पॉलिसी के तहत जो बेस्ट कंपनसेशन है उसके लिए अवेयर करना, या फिर कोई जो स्कीम्स है गवर्नमेंट की स्कीम्स है तो उसके लिए अवेयर करना कि ये स्कीम्स है आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और ऐसे आपको स्कीम्स का लाभ मिल सकता है। तो इस कंपनसेशन के स्ट्रक्चर्स को बताना, बेनिफिट्स के एडमिनिस्ट्रेशन का काम करना, तो ये सारा काम जो है सो क्या है ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। उसके बाद फिर हम लोग समझते हैं आगे कैचेस, कंप्लायंसेस और लीगल इशू। रेगुलेटरी कंप्लायंस, अगर किसी भी तरीके का कंप्लायंस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर है तो उसको रेगुलेट करना भी काम किसका है, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। कोई पॉलिसी को डेवलप करना, कोई पॉलिसी, नए पॉलिसीज को लाना, तो ये भी काम किसका है, तो पॉलिसी के डेवलपमेंट का भी जो काम है वो किसका है, तो एचआर डिपार्टमेंट का है। ठीक, इसके बाद फिर हम लोग आगे समझते हैं किसके बारे में, तो कल्चर बिल्डिंग और चेंज मैनेजमेंट। कल्चर बिल्डिंग मतलब जैसे किसी भी कल्चरल इवेंट पे जो है सो आ, उसको ऑर्गेनाइज कराना, एक अच्छा कल्चर बनाना, आ, या फिर जो है सो कोई नए जो है सो स्किल्स को या नया जो है सो किसी कल्चर्स को बिल्ड करना कि हाँ ये अब ऑर्गेनाइजेशन में ये चीज़ चलेगा। जैसे मान लीजिए ड्रेस कोड होना, तो ये एक कल्चर है, ठीक है ना। हर कर्मचारी को आई कार्ड लगाना, तो ये एक कल्चर है। या फिर कभी जो है सो कोई रीजनल फेस्टिवल पे या फिर जो है सो नेशनल फेस्टिवल पे जो है किसी इवेंट को ऑर्गेनाइज करवाना, तो ये भी एक तरीके का क्या है, कल्चर है। तो ये सारा चीज़ जो है सो करना, कल्चर को बिल्डअप करना, ये ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का काम है। किसी भी तरीके का अगर बदलाव हो रहा है मैनेजमेंट में तो उस बदलाव को भी मैनेज करना, ये भी ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का काम है। इसके बाद फिर हम लोग समझते हैं थोड़ा था एचआर मैट्रिक्स और रिपोर्टिंग के बारे में। जैसे हर कर्मचारी का जो डेटा है प्रॉपर, वो सारा डेटा किसके पास होगा, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का के पास होगा, उसको हम लोग कहते हैं एचआर मैट्रिक्स। उसके बाद रिपोर्टिंग, उसका प्रॉपर रिपोर्ट बनाना कि हाँ भाई कब से कब, जैसे मान लीजिए कोई कर्मचारी है वो ऑर्गेनाइजेशंस को लिफ्ट कर रहा है तो उसको प्रॉपर जो है कि हाँ इतना से इतना तारीख तक आपने काम किया है, ये ये बेनिफिट्स है, कोई न्यूज़ ज्वाइनिंग है तो उसको सारा चीज़ बताना, तो ये सारा रिपोर्टिंग और एचआर मैट्रिक्स का जो काम है वो किसका है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का। रिपोर्ट होने से क्या होगा कि आपको जो डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी है वो इम्प्रूव हो जाता है। अगर किसी का जो है सो रिपोर्ट रहेगा तो ऑर्गेनाइजेशन के हेड को या फिर जो मैनेजमेंट टीम है उसको कोई भी डिसीजन लेने के लिए जो है सो बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर किसी का, किसी भी एम्प्लॉय का या किसी भी चीज़ का डेटा है तो उसको प्रॉपर वो कोई प्रभार देना है या कि जो है सो कोई नया रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देना है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। तो रिपोर्टिंग और एचआर मैट्रिक्स ये दोनों जो काम है वो क्या है, तो डाटा मैनेजमेंट और रिपोर्टिंग का काम ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। हेल्थ, सेफ्टी और वेलबींग, ठीक है ना, वर्क प्लेस पे सेफ्टी का मानक फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है, फायर एक्सटिंग्विशर का जो है सो प्रॉपर व्यवस्था है कि नहीं है, या एग्जिट गेट प्रॉपर जो है सो वर्किंग है कि नहीं है, इमरजेंसी गेट वर्किंग है कि नहीं है। तो ये सारा चीज़ वर्क प्लेस के सेफ्टी का भी ध्यान रखना किसका काम है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का काम है, डिपार्टमेंट का। उसके बाद वेल बीइंग प्रोग्राम, मतलब एक अच्छा जो है सो कैसे प्रोग्राम सब करवाएँ जिससे अच्छा जो है सो कल्चर डेवलप हो, तो ये भी काम ह्यूमन रिसोर्स डेवलप डिपार्टमेंट का है। तो हेल्थ, सेफ्टी और वेल बीइंग, ठीक है ना। हेल्थ मतलब स्वस्थ है कि नहीं है लोग, उसके बाद उसकी सुरक्षा का ध्यान और वो ठीक से है रहे, इस तीनों बात का ध्यान रखना किसका काम है, तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का काम है। हेल्थ, सेफ्टी और वेल बीइंग, क्या चीज़, तो हेल्थ, सेफ्टी और वेल बीइंग, ये तीनों काम किसका है, तो ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। इसके बाद हम लोग स्ट्रैटेजिक प्लानिंग, एचआर का स्ट्रैटेजी बनाना कि कैसे हम लोग मैन पावर को इन्वॉल्व करें, जो ऑब्जेक्टिव है ऑर्गेनाइजेशन के, उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए जो विजन है, जो मिशन है, उस पर काम करने के लिए, तो ये भी काम ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। उसके बाद लीडरशिप सपोर्ट प्रोवाइड कराना भी काम ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है, मतलब एक लीडरशिप प्रोवाइड कराना, ये काम किसका है, ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का है। तो इन सब चीज़ों को हम लोगों ने देखा कि रोल्स क्या है ह्यूमन रिसोर्स का, ठीक, ओके, थैंक यू।